हलो एंड वेलकम मैं हूँ अभिलाशा पाठाक और हाजिर हूँ एक बाद फिर से लेके आपका फेवरिट शो रूबरू हमारे शो में हमेशा आपकी मुलाकात ऐसी ही शक्सियतों से कराते हैं जिसे आप धे सारे इंस्पिरेशन ले सके और आज जिस वुमिन इंटर्प्रियॉनर से हम आपको मिलवाने जा रहे हैं वो ना सिर्फ पेशे से डॉक्टर हैं बलकि बहुत ही कम समय में उनके हॉस्पिटल सन्राइज हॉस्पिटल ने काफी नाम कमा लिया है जी हाँ हम बात कर रहे हैं डॉक्टर निकिता त्रेहान की है कहते हैं यहां इलाज कराने से जिन्दगी रौशन हो जाती है सन्राइज हॉस्पिटल में मरीज आते तो हैं अपनी धेरों बिमारियों के साथ लेकिन यहां के ट्रीट्मिंट के बाद एक नई सुबह उनका स्वागत करती है इस हॉस्पिटल की यह विशेश्ता है कि कई तरह की तक्नीकी के साथ यहां सरजरी की जाती है जैसे लेप्रस्कोपी, थोरिकोस्कोपी, आर्थोस्कोपी और साइस्ट्रोस्कोपी अनुभावी और एक्सपर्ट डॉक्टरों की देख रेक और मश्वेरे से मरीज को एक नई जिन्दगी मिलती है पूरे एशिया में सन् देशों के मरीजों के लिए यह हॉस्पिटल, एंडिस्कोपी सरजरी और लेप्रस्कोपिक सरजरी करता है सन्राइज हॉस्पिटल, हर्निय सरजरी और लेप्रस्कोपिक सरजरी में संबान प्राप्त कर चुका है देश-विदेश में सरजरी के एक्षेतर में इसने एक किर् वाइड ट्रेंड है दो हजार से जादा बेड़ वाले इस हॉस्पिटल में साधे तीन सो स्पेशलिस्ट और धाई हजार स्टाफ है जो मरीजों की सेवा में 24 गंटे तत पर रहते हैं संड्राइज हॉस्पिटल अपने आप में अकेला ऐसा हॉस्पिटल है जहां हर साल दस हजार से भी जादा मरीजों की दुर्बीन तकनीक से सरजरी की जाती है संड्राइज हॉस्पिटल की दिल्ली के अलावा कोचिन पलावरा टोंग, चंगाराम कुलंग, कनहानगड, एलिपे सोलापुर और दुबई में भी ब्रांचेज है संड्राइज हॉस्पिटल के हर ब्रांच में इंटरनाशनल लेवल के लेटिस्ट मशीने हैं जिन से मरीजों का बहतरीन से बहतरीन इलाज किया जाता है संड्राइज हॉस्पिटल के डागनॉस्टिक सेंटर एक दिल्ली में और दो मुंबई में स्थित है Sunrise Hospital में बच्चे की डिलिवरी कराने के साथ-साथ गाइने से संबंधित सभी तरह की सरजरी की जाती है यह Department डॉक्टर निकिता त्रेहान की देख रेख में काम करता है महिलाओं की डिलिवरी से संबंधित सभी जानकारियां गुप्त रखी जाती है Trend Midwives को ही नियुक्त किया जाता है जो पेशिन्ट को एंकरिज करने के साथ-साथ सपोर्ट करे सभी लेबर रूम में NST मशीन और मॉनिटर लगे हुए हैं ताकि पेट में पल रहे बच्चे की जानकारी मिलती रहे सीरिस पेशिन्ट को एमर्जेंसी में एक मिनिट के भीतर सिजेरिल यूनिट के साथ शिफ्ट किया जाता है इसके अलावा गाइने लापरोस्कॉपिक सरज़री, जेनरल, मिनिमल इन्वेसिव और बारियाट्रिक सरज़री, प्लास्टिक और कॉस्मिटिक सरज़री भी की जाती है साथ ही Pediatric and Nanotology का इलाज किया जाता है और Orthopedics and Sports Medicine भी दी जाती है Urology और Dental Care की भी सुविधाएं यहां उपलब्ध है Sunrise Hospital को सरजरी के एक शेतर में विश्व विख्यात बनाने के पीछे एक ऐसी सोच है जो निरंतर काम कर रही है जी हां अब बात कर रहे हैं Sunrise Hospital की मैरेजिंग डिरेक्टर निकिता त्रेहान की डॉक्टर निकिता को Obstetric Gynecology और Leproscopy Surgery में बहारत हासिल है उनका एक मात्र लक्ष है दीश की हर महिला को अपने स्वास्त के प्रती सजब कराना और उनमें जागरुकता फैलाना यह आपने तोड़ दिल पहले को अपरेशन किया हैं क्या उपरेशन किया है आपने क्या केस है नास्त केस्ट उपरेटर नॉन वस टोटल नाप्रिस्कोपिक हिस्ट्रेक्टमी मतला बच्चे दानी जो है उसको दूर बीन द्वारा निकाला गया यह केस में बहुत सारे रसॉलियां थी इस लेडी के बहुत सारे फाइब्रोइट्स थे तो इस लेडी का अभी हमने एक 20 वीक्स उट्रस्टमी मेंस की नेरी पांच महिने का बच्चा जितना होता है उतना बड़ा रसॉली मतलब नेरी एक केलो का यूत्रस निकाला है दूर सारे साथ हजार अपरिशन्स करनी है है दूर बिल से और सबसे चालेंजिग इस अभी गिनीज बुक के लेए अप्लाइब फोर है इंटर हो रहा है गिनीज बुक में इसमें 3.9 पीजी पी रसॉली निकाली जाए है महिला में महिलां से जुड़ी बीमारियों में खास तर प या प्ली होती है इसके बारे में आप की य कहींकी भुए रचा बाघी इंटरनाशन नेन्ट आटे चायर क करें करें तो वेरड़ ओग बुक में लागें अबुक कि टेस्फिए अबर्ट नु के रहां से कुटिलिग इसमेर उसके द destinat को एसमें में सोली होग एक़ लगार अगर आप साउथ इंडिया में चले जाए तो मेडिकरी बहुत अद्वांस है और नौ्थ इंडिया में आजाए तो बहुत ही पिछ रहा है साउथ इंडिया में 80% of surgeries are done by लाप्रस्थोपी, नौ्थ इंडिया में 80% of surgeries are done by लाप्रस्थोपी डौ्टर बहुत प्यारी बात के लिए आपने की एक मरीज के लिए एक self concern डौक्टर का होना बहुत जरूरी है आपसे जाना चाहूंगे आपने अपने पेशेंट को किसी और को रेपर किया कि बेटर सर्विस के लिए मुझे किसी और के पास इसे भीजना चाहिए बहुत बार ऐसा नगा है और स्पेशली जब मैं सीख रही थी जब मैं शुरू में आया थी आच्छे दस काल पहले लाप्रिस्कोपिक ट्रेनिंग करके मैं थेलोशिप्टी है दॉक्तर हाफीज वडायमान के अंडर इंसाओ इंडिया बहुत बार स्पेशली कैंसर केसेज में शुरू में मेरा कैंसर में हाथ बिर्कुर सही नहीं था तो अबिस्ली वह लर्निंग कर्व के टाइम पर इस कॉल दॉक्तर हाफीज किसार आप प्लीज आ जाएगे क्योंकि अगर मैं नहीं कर पाई या मैं मरीज को अपना बैस नहीं दे पाई तो मैं इसी और को गैफर करूं और उस प्रोसेस में देखके उनके सुपोविजिन में करके सिखें डॉक्तर आप बानती है कि कई भार हॉस्पितल्स बार्केटिंग स्टन्स की शिकार हो जाते हैं उन्हें कहा जाता है कि आप यही ब्रांड यूज कीजिए इसी कंपनी से एकुप्मेंट साइगे ऐसे में आपके यहां क्या सिनेरियो है इसकी पुल्फरेज निकालने के लिए अगें वी वी प्रेटिस करें के लिए अगें वी प्रेटिस करें सकता 29 purchase people are sitting in Koching which is the central hub and in Bombay जो आपकी central pharmacy purchase करते हैं जो आपकी central instruments purchase करते हैं तो कोई भी कुछ यूज करी सथा हैं को जो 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 ब्या है, जो मरीस के लिए सभी है वो सारेठागे पाटमेंट अलग है तो कोई भी दॉक्तर आपने पाइड के लिए कुछ कर सकता हैं यह वो हमें राइट सी निकाते हैं I want to know one thing, you're a doctor plus entrepreneur, what's most challenging thing for you? I think the most difficult is balancing time with the family, with being a surgeon or administrator skills इस सारे चीजें किरा शुरू होता है किरा खतम होता हमें फता हैं आप किनी sensitive और emotional हैं अपने patients के प्रती? very much I am, in my profession में सिर्फ अपने पाशन की वजा से आई हैं because I really care for my patients in fact, every patient, I sit and counsel them for half an hour कि आपकी सर्जुरी से होगे आप से करेंगे, यह सर्जुरी के बाद होगा I do my post-op round to myself, I have four units but फिर भी मैं अहरे एक पाशन को खुद देखती हु पहले भी, बाद में भी, सर्जुरी भी कुद करती हु because I feel that this is the ultimate trust अगर कोई patient, general anesthesia में मुझे trust करके अपनी life देता है तो उस से जादा वह मुझे कभी trust करी नहीं सकता कोई किसी और को trust में कर सकता I cannot let that person down So for me, my patients are a priority Dr. Nikita से हमारी बादचीर जारी रहेगी हम यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं Welcome back, आप देख रहे हैं हमारा खास कारिकर मुझे रुबरू और हमेशन की तरह इस बार भी हमारे साथ एक खास शक्सियत है और इस बार जो एंटर्प्रॉनर्स हमारे साथ जोड़ी है वो एक महिला है Dr. Nikita रहार अमने ब्रेक से पहले उनके प्रोफेशन के बारे में जाना था और आए चलते हैं देखते हैं कि संराइज हॉस्पिटल में किस तरह से उनका दिन बीखता है आए So we are on round now Yeah, we are on a post-operative round This is the first patient This patient underwent a laparoscopic I didn't know myomectomy yesterday Her uterine size was very big His uterus size was very big And due to their bleeding, they were 4 children But they didn't have a child to take care of it As you can see, it was a lot of good So we have a special surgery here from Afghanistan Their surgery successfully completed And today they are going to our home in India And tomorrow they are going to Afghanistan So you can see that after a laparoscopy Same day, the next day maximum patient goes home And like she is going to Afghanistan How many hours of flight is Afghanistan? 2 hours of flight 2 hours of flight There is no problem What are you doing now? It is very good, normal and good And everyone is happy in the family Everyone is happy in the flight We are very happy and we are very happy with the doctor And very thankful So Dr. Nikita, her passion is the only thing That you can get the pain of your patients And their family When every patient is far away from their pain Therefore, she comes to the hospital This is our patient today She was born on 4.58 pm Actually, this patient was in full-term pregnancy And the baby's head has gone behind बच्चा उल्टा हो गया बच्चा और गले में कॉर्ड लूप एक्दम पाइट हो गई इसने हमें ये बेबी को रिसस्टेट करने में भी थी मिनिट्स लगे बद संवाइज में 24-hour anesthesia service है और पीडियर्टिशन वगेरा सब उन्होंने अच्छे से से सब्सक्राइब कर लिया इसमें we have a new rockstar say hello but as you can see the baby is absolutely fine and the baby's family is absolutely delighted this is what we work for ये हमारे special labor delivery sweets है इन लेबर दिलिवरी स्वीट्स को बिटिश स्टैंट्स के अपरिंग दिजाइन किया लिया है यहां पे family को बैखने के लिए सब्सक्राइब को बैखने के लिए एक जगा दी जाती है और ये लेबर दिलिवरी स्वीट इस पकार का है कि जहां पे मरीज यहीं आए यहीं डिलिवर करे और यहीं से जाए कोई-कोई मरीज होते हैं जो थोड़ा दिर और रहना चाहते हैं तो उनको हम एक दिन के लिए भार शिफ करते हैं वरना यह बैग जो है यह बैग तोटली हो जाता है इंटो लेबर दिलिवरी बैग और यह जो आपको दिख रहा है यह सारे जो भी आपको चाहिए होंगे एक नर्मल डिलिवरी के लिए सारा कुछ यही स्टॉक कहता है इंटोरिंग दे लाइट जैसे वह आपको पीछे लाइट दिखेगी वह यहां ही पर सारा कुछ स्टिच किया जा सकता है यह सारे इंटेक्शन होगेरा सब कुछ हम यही रखते हैं ताकि यह प्रॉपर फुली एक्विप नॉर्मल डिलिवरी के लिए यह जगा है और किसी भी तरह की कोई भी कॉंपलिकेशन साय तो कॉंपलिकेशन हो यहां पर हांगल हो सकती है अगर नहीं अगर कोई ब्लीदिंग जादा है या सिजरेन के लिए शिफ करना है तो हमारे रिकॉर्ट ताइम में हम बहुत ऑफन द्रिल्स करते हैं विदिन 3 minutes the mother will be in the OT इतना fast कहीं पे भी नहीं होता है 3 minutes में we are ready for a cesarean if required गोई आप यहां पे special monitors है हर एक bed में हर एक जगा हर मारीज के लिए special monitors होते है यह monitor जो है यह baby monitor है including twins इसमें baby ki heart beat यह वो सब properly record होता है और हम लोग जैसे मैंने आपको कहा equipment पे कभी compromise नहीं करते है you can see that वहां पे baby receiving है warmer है सब है और इसी के पास में एक nursery है दोनों labor delivery suites के साथ nursery है जो की fully equipped with SLE 5000 ventilators from Wiproji और बाकी सब मतलब आप जो equipment में सोच सकते है वो सब nursery में equipped है और fully equipped staff दी है आये में आपको nursery लिखापने यह हमारा nursery है यह हमारा first nursery है जहां पे सिरफ mother feed करती है mothers for allowed नहीं होता इसके beyond यह feeding area है इसके beyond इसके beyond जो है यह है हमारा main nursery जहां पे photo therapy सारे equipment सारे ventilators सब कुछ है यह photo therapy है अगर बच्रे को अभी जॉन्रिस हो जाए तो उसके लिए यह बड़े-बड़े hospitals में नहीं होता लेकिन हमारी standard अगर sunrise का नाम लगा है तो वह standard है है लालबाय warmers है ventilators सब कुछ है जैसे आपको बिक्राइ फिलिप्स के ventilators है SLE 5000 infant ventilator है so we are very passionate about our equipment and I could also see being a woman you have really given a special care to it there is a personal touch to it क्योंकि doctor खुद एक महिला है तो वो बहतर समझती है कि हरी को अरत का बच्चा उसकी कम्जोरी होता है बिकुर and this is our special nursery staff Simol and Soumya they are very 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 good at baby care and to look after newborns so I am really proud of my team because they really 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 look after babies with TLC कहा प्लान रहता है आपको कैसे पुरी दे को प्लान करते है सुभी surgeries होती है 8 बजे से लेके and usually I finish my surgeries by 2 o'clock in between अगर कोई patient होता हो ऐसे scrubs मेह हम जाके मारीज देख लेते है उसके बाद में 2 बजे के बाद में 5 बजे तक usually patient appointments रहती है admin work रहता है और 5-6 बजे तक 6 o'clock I call it a day because then it's family time 6 o'clock तक from 8 o'clock to 6 o'clock are my usual working hours and laboring patients होते है cesareans होते है कि कि बच्चे अपना time could decide उनी patients में पसते है इसलिए मेरे पास 3-4 और assistance है लेकिन कोई-कोई होते है है जो high risk है especially जो मेरे साथ Conceive के है infertility is my forte infertility वाले patients जो सालों से conceive नहीं कर रहे है जिनके miscarriages होए मेरे पास 19 miscarriage के बाद एक लेडी आया हुई उनको healthy baby उनके जो इतने precious babies वो मैं खूद दिलिवा करते है तो बहुत ही hectic day रहता है और हम यहां पर एक छोटा सा break ले रहे हैं और break के बाद हम सीधे मुलाकात करेंगे इंके परिवार के साथ और जानेंगे कि अगर परिवार से हम सबसे ज़्यादा strength पाते है inspiration पाते हैं तो वो कैसे बने रही हमारे साथ देखते ही रूबरू हमारे आज की खास मेहमार डॉक्टर निकिता त्रेहान हमारे साथ बनी होई है वेलकम बैक बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कारिकम रूबरू में एक ऐसा शो जिसमें हम आपको मिलवाते हैं ऐसी ही शक्सितों से जो आपको प्रेड़ना दे सके जीवन में आगे बढ़ने के लिए और आज की हमारे जो खास मेहमार है वो है निकिता त्रेहान बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे शो में अनुमय हम सबसे पहले में आपकी से जाना चाहूंगी कि एक सास और फेर उसके बाद बहु वो जो टाइम था जब निकिता आपके घर आई थी हम जैसे ऐसे आपने अपनी बहु को चुना एम को चुना निकिता ऑसस देटू हम लवाद यह भाऑ की उसे मिल गये और शादी के लिए डेहिए Goodbye कि अपने बहु को अरभीन जी आएख यह ठीम साथ घं» जो मैं ने डेक पा रही हूं यहाच मैं आप आप आर्मी में थे, पिर आपके जो बेटे हैं, ही इस इंटो रिल स्टेट और फिर बहुर दॉक्तर, इतने सारे प्रोफेशन्स एक ही घर में हैं, क्या केमिस्ट्री रहती है आप लगों की, हाव यू डिस्कुस्स यूर प्रोफेशन्स, एक वंडरफून मरी दॉक्तर है, एक प्रोफेशन्स टाओमस णीं वरेशन्स — बट खरो रहतों ही घर मरी और खरो रहती了 मरी चेग्शन और रहता तरह रहती है तो रहते हैं, हो ड्रीयट नय क्हीं से कर पूस्च。 सब कुछ fark जाती हिहिए कि उठरी हैν पथे बहता बहताजी कुछ कर सुछ इज रहती है मु के वज़ा से, family support है, my parents are also there, everybody is there, my husband is also there जब भी professional भाहुएं जब आती हैं घर में, तो family से मान के चलती है that she won't giving us much time, did you miss some time के? No, initially we spent a lot of time together, lot of time, I think first one year, two years and I think that is the time when bonding actually, initially, बहुत इसने भी प्यार दिया है, वो बच्चा प्यार देगा तो naturally Gauru was born after two years and by then you know she was like a daughter, I never used to like to introduce her as a daughter-in-law Your husband is not here, he is a busy person, so how do you discuss your work in quality time? Basically, I am a workaholic and you have seen that I am very passionate about my work So, you know you want to learn some tips and tricks, kuch suggestions लेने हैं Mom has been like I said an inspiration to me, I am one of the very few blessed people who support 4 parents, I don't call them in-laws or anything, I call them Bombay parents and Delhi parents So my Bombay parents support me in my Bombay ventures and my Delhi parents support me in my Delhi ventures Now Gaurav, you want to say something? Mama was saying and you were just about to say something, tell me Besides the work, she takes time out for me, like she takes me to adventure park, she is a very sporty person Tell me, tell me something about Mama, which I don't know After work also, she tells me at night, I tell her my secrets, she tells her to me Okay, so there is a mama and son friendship there, sharing secrets And what about Papa? Dad, he is very busy, he comes back and he is at meetings most of the time He encourages me to study and to play I am a certified skydiver, scuba diver, all those things How did this shock happen? During your college days? I have always been very adventurous Skydiving was something which is fantastic I have jumped 11,000 feet from the sky Scuba diving, I am a certified paddy driver to a level 4 So all these things are in your, you feel alive And another thing Anu, I am telling you That there is another chance of hiding in him He sings very well So who is your favourite singer? I love Mohit Johan, I love his voice I think he has got a brilliant voice I am very excited and I think everyone is waiting for you to do something I have with you to do something Like, the song is, I am an dancer Jessi and I will sing Like, the song is lovely Yes, but I am excited For the song, I am excited I am eager Oh, no, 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 no I am eager I am eager I am eager I do-only beautiful nice सुरी ले नोट पर ही आप से पूछना चाहरी हूं कि और फीचर में आपके क्या प्लान से क्या आप एक्स्प्लोर करना चाहती है आपने काला कि मैंने लगबग सब कुछ किया है मेरा एकी द्रीम है standardize health care जो ये 80-20 ratio है ना 80% open surgery 20% laparoscopy आप कि हम वो चेंज करें और इचुद बीच उल्टाव का 80% laparoscopy surgery 20% open surgery we want कि हम जितना control कर सकें अभी हमारे 3,000 beds है next 2 years में 5,000 beds ये सारे bed strength है हमारी ये सारे bed strength है हमारी वो कहीं compromise नहीं चीए and that I only wish to God कि gives us that strength to do it okay Gaurav आप ममी का प्रफेशन परस्यू करना चाहेंगे ये पापा था किसी का भी नी I am happy with both क्या बनना चाहेंगे आप ये रखेंगे I want to become a doctor so I think mama has inspired you a lot yeah most of the time खेलते हो आप ममी के सार? yeah और जीतना कौन है mom अभी के जनरेशन को एक different parenting चाहे आप अच्छा value system अच्छे संसकार देंगे अपने बच्चे को और उसको बताएंगे right or wrong क्या होता है तो बच्चा से wrong क्यों choose करेगा इतनी तो मतलब शम्ता अपने बच्चे पे और इतना विश्वास अपने बच्चे पे हमें भी रखने होगे मैं लास्ट में कही बताएंगे कि आपकी तरह जो महिलाएं है जो पढ रही है लिक रही है प्रफेशनल बन रही है और खास तोर पे एक entrepreneur बनने का सपना देखती है यह संदेश है आपका जो चीज आप नजए करते हूं जो चीज आपको खुषी देती है अंदर से और जो आपको लगता है कि मैं थकरी नहीं हूं I enjoy doing this this is the reason I get up in the morning do that कोई भी गलत प्रफेशन में आप जाओगे विशी और को खुश करने के लिए तो ना तो आप उसको खुश कर सकोगे ना अपने आपको, तो पहले अपने आपको खुश करें. Nice, बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मिलकर ये बाती करके और हमेशा ये अच्छे पलों की तरह हमारे जहन में ताजा रहेंगी और हम यही इश्वर से प्राक्ना करेंगे कि ये खुशी, ये जो कॉडिनेशन है आप लोगों के बीच में, ये जो वाम्त है वो हमेशा बना रहे और इसी दुआ के साथ हम शुक्रिया आदा करना चाहते हैं, बहुत-बहुत शुक्रिया. ये थी डॉक्टर निकिता त्रेहान जिन्होंने अपने प्रोफेशन को और परस्नल लाइट को इतने बहतेरी धन से बैलेंस किया है कि आज हर महिला ये सोच रही होगी कि हम भी ऐसा कर सकते हैं, जरूरत है ठोड़े से साथ की और हां बड़ो के अशुरवाद की, किसी सोच के साथ हम आज आप सिर्व विदा ले रहे हैं, अगले बार किसी ऐसी ही शक्सित से आपकी मुलाकात करवाएंगे, तब तक रखिए अपना ख्यालो बेखते रहे हैं, रूबरूब झालो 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 झालो